नमस्कार दोस्तो जैमा लक्ष्मी आप सबी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूटूब चैनल में जीवन का सूरज ज़लने से पहले आज की वीडियो को आप शुरू से लेकर अंतक देखें नहीं तो दोस्तो आपके जीवन में बड़े परिवर्दन हो सकती हैं जीवन में 8 बचकर 49 मिनिट से आप लोगों को सावधान रहना होगा और ये गलतियां आपको नहीं करनी है जीवन दोस्तो आपने बिल्कुल सही सुना है की इश्वर के घर देर है लेकिन अंधेर नहीं है लेकिन कई बार जाने अंजाने में आपको चैसी गलतिया कर देते हैं जिसका भुकतना आपके साथ आपके परिवार को भी भुकतना पड़ता है और आप बुरी आर्तिक तंगी का सामना करते हैं दोस्तो ये आपकी जिन्दगी की सबसे खास बात रहने वाली है इसलिए आपसे हाज जोड़कर ने वेदन है कि आज की जानकारी को आप शुरू से लेकर अंतक देखने की गरपा गरे दोस्तो इसके साती साथ हम आपको बताएंगे कि किस प्रकार से बड़े योग आपके जीवन में पढ़ रही हैं कौन से बड़े बदलाव आप लोगों के लिए अब होने वाले हैं इसलिए आज की जानकारी को आप शुरू से लेकर अंतक देखिएगा लेकिन आगे बढ़ने से पहले जो लोग चैनल पर पहली बार आएं हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हर प्रकार की जानकारी उन्हें समय समय पर प्राप्त होती रहे इसके साथी कमेंट बॉक्स में सची श्रद्दा से जैमाल लक्ष्मी आपका हमारे घर में स्वागत है अवशे लिखे ताकि मातारानी की सीधी क्रपा आपके उपर पढ़ सके तो चलिए दोस्तो बिन देरी की वे जादक समय ना लेते वे बात करते हैं अगले इन 24 घं चलिए दोस्तो आपको बता दे कड़ी मेहनत करने के बाद में दोस्तो पैसा कमाता है बहुत जल्दी पैसों की महतपून समझ से आप लोगों की पूरी होने वाली है दोस्तो जिन्दकी जीने के दो तरीके होते हैं जो पसंद है उसे हासिल कर लो या फिर जो हासिल है उसे दोस्तो आज की बड़ी खुशकबरी कोई भी पूछते हैं नहीं विवाद आप से आसेमिती और दोस्तो समझने के सुधार हैं परावारिक जरूरतों को घर के विस्तार सम्बंदित कार्यों के भी योजनाय बन रही हैं और किर्यानित भी होने वाली हैं आप अपने कार्यों क विस्ता तथा पारवारिक जीवन के माध्धम से नई उपलब्दियां प्राप कर सकते हैं दोस्तो इसमें आप लोगों को सहस और विश्वास की छलाग लगाने की आवशक्ता अप पढ़ने वाली हैं जीवन में चल रही समस्याओं का भी महद पून हल आप लोगों को मिले का बोलनात की विक्रपा पर बनी है याद रखें कि गीता में खुद लिखा है कि महनत करने वाले पैसे बहुत जल्दी ही भले उन्हें ना मिले लेकिर उनकी किस्मत देर से ही सही पर बहुत लंबे समय के लिए चमकती है जीहां दोस्तो इसके साथी साथ आपके जीवन से ब रिशान करना चाते हैं समय अनुकूल है काम करते रहे ये सुक आप लोगों के जीवन में नए परिवर्तन लेकर आएगा जीहां दोस्तो इसके साथी अब आप सफल होने वाले हैं सफलता और आसफलता जीवन के दो सबसे प्रमुक पहलू होते हैं जब भी आप किसी काम को क करेंगे तो आप तो या तो उसमें सफल होंगे या फिर आप उसमें अनुभव प्राप्त करेंगे दोस्तो कोई भी व्यक्ति आसफल नहीं होता है या तो आप जीतते हैं या फिर आप कुछ नया सीखते हैं दोस्तो और कहते हैं कि यदि आप सीखने के बाद में जीतने का प्रयास करेंगे तो आप आवशित से जीतेंगे इसलिए दोस्तों जो भी व्यक्ति एक बार ये दिया सफल हो जाए उसे पीछे मुड़कर नहीं देखना चाहिए बलकि उसे अपने अनुभव के साथ में अधिक महनत करने का प्रयास करना चाहिए दोस्तों इसलिए दुनिया कहती है कि महनत के साथ में जो सबसे बड़ी चीज काम आती है वे होती है अनुभव दोस्तों आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत जादा खास होने वाला है दोस्तों सावधान हो जाएए आने वाले अगले 24 घंटे में एक इच्छा आप लोगों की पूरी होने व कारे में जाल लेंगे तो आप लोगों का समय काफी अनुकुल रहने वाला है वेर्थ की बातों में अपना दिमाग आपको नहीं लगाना है दोस्तों आप प्रितेक्ष कारे करिए तो ये आपके लिए काफी बैतर रहेगा आलस से और ला परवाही इन दोरों चीजों से दो कोटे बच्चों के पेट में दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है जिसे लेकर के ला परवाई करना बड़ी समस्या को जन्म दे सकता है दोस्तों एक अनमोल विचार आप लोगों के साथ में रख रही हैं बहुत ध्यान से और काल लगा कर सुनिएगा आपको सही जीवन ज बचन नहीं देना है कई बार हम ये सोचते हैं कई बार हम बहुत मस्ती में होते हैं तो किसी को भी दोस्तों प्रॉमिस कर देते हैं बाद में जब हमें इस बात का होश आता है कि हम इसे पूरा शायद नहीं कर सकते हैं और कहीं न कहीं हमारी छबी खराब करती है तो इस बात का ध्यान रखें कि आनंद में कभी किसी को बचन ना दें दोस्तों दूसरा है कि करोध में कभी भी आप किसी को उत्तर मत देना कई बार ऐसा हो जाता है कि करोध हमें एकदम से आ जाता है और खास करके आपके राशी वाले जातकों को ये दोस्तो अलग तरेके का आप लोगों को बहुत सामना करना पड़ता है चीजों के लेकिन इसी क्रोध के बीच में यदि आपने किसी को गलत बात बोल दी तो पूरी जिन्दगी के लिए उसके दिवाग परवेचीज बैटी रहेगी हमेशा उससे चुपती रहेगी और दो दोस्तो दूसरा पॉइंट नहीं है कि क्रोध में कभी भी किसी को आप उत्तर मत दीजेगा तीसरा पॉइंट रहने वाला है दोस्तो कि दुख में कभी भी निर्ने आपको नहीं लेना है ऐसा कहा जाता है कि भावनाओं में बहतर इंसान हमेशा गलती कर देता है जब हम तीन बातों का अपने जीवन में तिशेज ध्यान रखने की आवशक्ता है यदि बाते पसंद आए हूं तो वीडियो को लाइक कर दे और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए हर हर महादेव तो आएए दोस्तों इसके साथ हम आपको कुछ खास साफधानियां बता देते हैं और दोस्तों देटा लॉस होने की संभावना बन सकती हैं यदि साजदारी में आप व्यापार करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले ये निश्चित कर लेना है कि आपका जो भी पार्टनर है वे इमानदार है या फिन नहीं है वरना आगे जाकर के इस्तितियां बिगड़ सकती हैं क्योंकि दोस्तों जीवन में कहीं कुछ काम आएगा तो वो केवल पैसा ही काम आएगा और पैसों से ही ववहार बनते हैं हर समस्या का समधान रुपय ही होता है तो पैसा कमाने पर आपको ध्यान देना होगा अब इसका मतलब ये तो नहीं निकलता कि हम पैसा कमाने के चकर म अपने परिवार को समय ना दे आराम ना करें ये चीज़े दोस्तों अपनी जगापन है और पैसा कमाना अपनी जगापन है हमें अपने परिवार अपने बीवी बच्चे को ध्यान रखना होगा नए कारेयों की तरफ आप अगरेसर हो सकती हैं ये आप लोगों के लिए बहुती खास और बहुती महदबूर रहने वाला है जी है दोस्तों इसके साथी साथ आप से भी कोई ये बात भी हम बताना चाहते हैं कि आपके कारेयों को लेकर कि कुछ चीज़े बढ़ सकती हैं जो आप लोगों के लिए काफी खास और काफी बहतर होने वाली है किसी भी दोस्तों बहारी इंसान की बात ना माने घर के बारे में दोस्तों यदि आपको कोई किस अपने लोगों के खिलाब भड़काया तो जरूर से जादा किसी पर आख बंद करके विश्वास ना करें आप या और दोस्तों नकाल दिजेंے ऑपने पारवारिक जीवन में यदि आप बात करें तो कोशिश करें ऐसी बाते घर के बाहर ना आ रहे हैं या फिर रिष्टा लगा रहे हैं क्या फिर कोई भी कार कर रहे हैं गुप्ति योजना बने हैं तो यह कोशिश करें कि आप अपने दोस्तों ऐसे लोगों को ना बताएं जो आपकी बाते दर से उधर कर देते हैं आपको नुक्सान करने की विक्ति कोशिश कर रहे हैं दोस्तो कभी भी विशेश और खास जरूरत हो तो दोस्तो वो बहुती खास और निजी लोगों को ही बताएं तो ये आपके लिए काफी बहतर रहने वाला है दोस्तो अब हम आपको एक खास उपाय बताते हैं जो आपकी वाधाय दूर करेगा वर शत्रू को नास करेगा यदि आप शत्रू को जानते हैं पहचानते हैं नाम भी जानते हैं जो भी शत्रू है जो भी आपको परिशान कर रहा है जो आपकी घर को बरबात करने कोशिश कर रहा है तो उसके लिए आपको जितने भी शत्रू को जानते हैं उतना आपको गड़ा को देना है छोटे छोटे लेने हैं आपको और उसका नाम लेकर के गड्डे में दोस्तों रख देना है कियाद रखिएगा किसी की बुराई करने के लिए पिर बुरा करने के लिए आप इसके बादा आपके बाद में दोस्तों जै शिरी राम जै बजरंग बली का ध्यान करते हुए आप इश्वर से शमा मांगे कि यदि आपने कुछ गलती की हो तो भगवान आपको शमा करे और आपको सुख फल की प्राप्ति दे। इसे शेयर करिएगा अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दपा दें ताकि हर ग्यानवर्दक वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिलें मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के होगी आवशे लिखे